हम फौजी जब तुम लोगों की सुरक्षा में 20-20 किलो का वजन लेकर हमेशा खड़े रह सकते हैं तो क्या तुम लोगों एक तिरंगा नहीं समाल सकते हम लोगों के लिए अपने देश के लिए मैं क्या कर रही हो आप क्या कर रही हो मतलब इधर आप क्या हिए अपने तिरंगे का अपमान मैंने नहीं रखा इसले हिंदुस्तानी फौजी की आँखे बाद से भी ज़्यादा तेज होती है चलो मान लिया आपने इस जंडे को यहां नहीं फेका पर उठा तो सकती थी ना और फौजी तो ज्यादा ज्यान मत दे औकात मेरे अपनी अपनी अउकात में ही हूँ अगर मेरी आखों के सामने कोई तिरंगे की बेज़ती करेगा ना तो आखें निकाल लूँगा मैं उसकी क्या सिर्फ हम फौजी का ही कर्में तिरंगे की हिफाजद ये कोई ऐसी वैसी क्या अपने देश की आनबान शान है ये और तिरंगे की हिफाज़त सिर्फ ओजी का कर्म नहीं बलकि हर इंदुतानी का फर्ज है अरे जाना या टाइम मत खराब कर मेरे बहुत देखें तिरे जैसे मेरे जैसे नहीं देखें होंगे तुने एक लड़की को थपड मारा लड़की को नहीं मारा बलकि बत्तमीज लड़की को मारा हमें ये नहीं सिखाय जाता कि किसी बेगुना इंसान पर अपना हांख भी उठाया जाए लेकिन इतना तो तुम्हें भी पता होगा कि अगर कोई इंसान अमारी तिरंगे की तरफ आख उठा करके भी देखेगा तो एकि इंदोस्तानी फॉजी आखे निकाल लेगा उसकी फॉजी होने का बड़ा घमंड है तुझे ओकाथी क्या है तुम्हारी घमंड नहीं फॉजी होने का बहुत ही ज़ादा घमंड है मुझे और इतनी उकाथ ही मेरी काफी है तुम जैसे लोगना 25-30,000 की नौकरी करके ही खतम हो जाते हो और देख मेरी उकाथ 10 लाग की गाड़ी में घुमती हो तुम घूमो 10 लाग की गाड़ी में हमें 50 डिगरी गर्मी माइनस 50 डिगरी ठंडी तेज बारिश में भी बॉर्डर पे खड़े ह शुत को कर अपने देश के लिए हस्ते हस्ते सीने पे गोली खाने में फक्र मैसूस होता है यही हमें सुकून देता है तुम क्या जानों असलिथ वक्त होता च्या है इस अब बहुत हो रहा एते ला तुने तो मुझे एक थपड मारा जाना मैने तुझे दस मैं भी दुज़रा देखूं उसे अपना देश प्रेम पहले दिखता है या फिर ये बहन रुक अभी समझ आ जाएगा दीरी यही है वो इंसान जिसने मुझे थपड मारा है कितना मारा? एक वो भी बहुत जोर का कम ही मारा था तुम एक फोजी के बारे में बुरा भला बोल रही हो समझ में आता है ये कौन है? मैम सॉरी बट शायद आपकी बहन कुछ जादा ही मॉडर्न है इसे तिरंगे की वैल्यू समझाने की जरूरत है इसने ये तिरंगा इधर फेका और जा रही थी वो फट गया था तो रख के क्या करती अच्छा फट गया था एक मैट मैम ये कितने का नोट है? सौका अब कितने का है? सौका अरे क्यों? फटने से इसकी वैल्यू खत्म नहीं हुई? मैं भी फेक देता हूँ इसे बड़े शर्म की बात है एक नोट फट जाने के बाद भी अपनी वैल्यू नहीं खोता चाहे वो दस, बीस, पचास, सौ, हजार कितने का भी हो? लेकिन हमारा तिरंगा जो अन्मोल है वो फट जाने के बाद अपनी वैल्यू खो देता है लोग इसे फेक देते हैं वाह अब आपको कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं है I am sorry मुझे सब समझ में आ गया है अफसोस कि तुम्हें अब समझाया जबकि अपने तिरंगे की कदर करना ये कोई समझाने की बात ही नहीं है हम फौजी जब तुम लोगों की सुरक्षा में 20-20 किलो का वजन लेकर हमेशा खड़े रह सकते हैं तो क्या तुम लोग एक तिरंगा नहीं समाल सकते हम लोगों के लिए अपने देश के लिए इस वीडियो के बाद शायद मुझे कुछ बोलने की जरूत नहीं है बस दोस्तों अपने तिरंगे की और अपने जवानों की हमेशा इज़त करना वो भी सच्चे दिल से सिर्फ दिखावे के लिए नहीं जय हिंद